जिस तरह से हमने स्पीड ऑप्टिमाइजेशन के लिए टूल देखा, परफॉर्मेंस के लिए गूगल वेब मास्टर टूल्स देखा, उसी तरह से मोबाइल फ्रेंडलीनेस टेस्ट करने के लिए भी गूगल का एक टूल अवेलेबल है, जिसको हम Google mobile friendly testing tool कह सकते हैं। सो बेसिकली इसका लिंक आपके सामने है। आप इस वेबसाइट पे जाएंगे, अपनी वेबसाइट को यहाँ पर ऐड करेंगे तो गूगल आपको मोबाइल फ्रेंडलीनेस के पर्सपेक्टिव से टेस्ट करेगा आपकी वेबसाइट को और आपको बताएगा कि इसमें क्या इश्यूज़ हैं, आया वो ठीक है या नहीं ठीक है और वो किस तरह से नज़र आ रही है। तो मैं भी आपको लाइव एक्सपेरिमेंट करके दिखाता हूँ अभी कि किस तरह से ये टूल काम करता है और इसमें क्या क्या चीज़ें अवेलेबल हैं। आइए देखते हैं। अच्छा, मोबाइल फ्रेंडली टेस्ट की वेबसाइट पे जब आप आएंगे, यहाँ पर आके अपनी वेबसाइट का लिंक ऐड करेंगे। मैं DigiSkills की वेबसाइट ही दोबारा से टेस्ट करूँगा और मैं रन टेस्ट करूँगा। जैसे कि आपने देखा अभी टेस्ट कंप्लीट हुआ तो ये आपका पेज जो है वो लोड हो गया है। अब गूगल के मुताबिक जो है वो पेजेस मोबाइल फ्रेंडली के मोबाइल पे नज़र आ रहा है, लेकिन जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पर मोबाइल पे आ, किस तरह का स्क्रीनशॉट है, ये क्या पिक्चर पेंट हो रही है और उसका एच टी एम एल क्या गूगल ने उठाया है। तो आपने ये दोनों चीज़ें देखनी है कि गूगल की नज़र में टेक्निकली तो ये ठीक लग रहा होगा गूगल को, लेकिन एक्चुअली विजुअली बिल्कुल ठीक नहीं लग रही। तो उसमें गूगल कुछ इश्यूज़ भी बता रहा है। आप यहाँ पेज लोडिंग इश्यूज़ को आप जब क्लिक करेंगे तो आपको ये इश्यूज़ मिलेंगे कि यहाँ पर एक्चुअली क्या इश्यूज़ हैं जो गूगल को मिले, जिसमें इमेजेस के इश्यूज़ हैं, रिसोर्सेज के हैं, उसमें जावास्क्रिप्ट के हैं, उसके अलावा अगर जो भी इश्यूज़ हैं ये आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। आपने क्या करना है कि आपने जाकर ये डेवलपर को अपने देना है कि अगर उसने वेबसाइट मोबाइल फ्रेंडली बनाई है तो आप उससे कहेंगे कि यहाँ से टेस्ट करके मुझे दिखाओ कि आया ये वेबसाइट ठीक है कि नहीं है, यहाँ पर कोई ऐसा इशू तो नहीं है जो गूगल के नज़र में आ रहा हो लेकिन आपकी नज़र में वो आपको लगता हो कि वो फिक्स हो गया। तो ये बड़ा छोटा टूल लेकिन बड़ा इंपॉर्टेंट टूल है। अगर आप अपनी मोबाइल फ्रेंडली टेस्ट करना है तो आप यहाँ से करेंगे। जैसे कि आपने अभी देखा कि गूगल का मोबाइल फ्रेंडली टेस्टिंग टूल जो है वो भी आपको हेल्प करेगा कि मोबाइल फ्रेंडली वेबसाइट्स कैसे बनानी है। तो आप इस टूल के तहत जब आप इसको ऑप्टिमाइज़ करेंगे अपनी वेबसाइट को तो आप इसमें टेस्ट कर लेंगे और गूगल आपको एग्जैक्टली बताएगा कि आप मोबाइल फ्रेंडली हैं या नहीं हैं, क्योंकि अल्टीमेटली हमें गूगल ने ही रैंक करना है और हमें गूगल से ही अप्रूवल चाहिए। अगर गूगल इशू बता रहा है तो हमें वो फिक्स करना है। हमारी नज़र में ऐसा नहीं हो सकता कि हम समझें कि सब कुछ ठीक है लेकिन गूगल समझे कि सब कुछ गलत है। तो आपने मेक श्योर करना है कि ये टूल्स को यूज़ करें आप। ये सारे फ्री टूल्स हैं, इनके तहत आप अपनी वेबसाइट को ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं और इवेल्युएट कर सकते हैं कि क्या इश्यूज़ हैं और क्या चीज़ें फिक्स हो सकती हैं।